आप सब का फिर से एक बार स्वागत है जनित टूटोरियल्स में आज के हमारे वीडियो लेसन में हम पढ़ने जा रहे हैं कविता परवत प्रदेश में पावस जो की सुमित्रा नंदन पंथ द्वारा लिखी गई है यसी भी एसी कक्षा 10 की पाठे पुस्तक से ली गई है इस वीडियो में हमने हर एक शब्द का अर्थ बताते हुए एक एक लाइन लेकर आपको यह कविता बहुत डीटेल में समझाई है ताकि आप एक्जाम में फुल मार्क्स ला सके और इस पोयम को बहुत अच्छी तरीके से समझ ले तो आईए शुरू करते हैं परवत प्रदेश में पावस उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिये और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए तो सबसे पहले पढ़ते हैं पहली दो पंक्तिया पावस रितू थी परवत प्रदेश पलपल परिवर्तित प्रकृतिवेश प्रस्तुत पत्यांच जिसमें की दो लाइने हैं इस पोयम में पहले दो लाइन Magic हैं तो प्रस्तुत पत्यांच हमारी हिंदी की पाठि पुस्तक स्पर्ष भाग दो से लिया गया है इस कविता की कवी सुमितरा नंदन पंत जी है इसमें कवी ने वर्षा रितु का सुन्दर वर्णन किया है तो बच्चों आपको हर एक पध्यांश का प्रसंग पूछा जाएगा तो प्रसंग में आपको लिखना है कि ये कौन सी पार्थी पुस्तक से लिया गया है इसके कवी कौन है और इसमें क्या वर्णन किया गया है इसके बाद हम एक एक लाइन को लेके उसका अर्थ समझते हैं तो आईए फिर से पढ़ लेते हैं तो हमारी पहली पंक्ति है पावस रितू थी परवत प्रदेश यहाँ पावस का अर्थ है वर्षा, रितू का अर्थ है मौसंग और पर्वत प्रदेश यानि पर्वतिय शेत्र वो स्टेट जो माउंटेनियस है पल-पल परिवर्थित प्रकृति वेश पल-पल का अर्थ है हर पल या निरंतर परिवर्थित मतलब बदलता है या बदला हुआ प्रकृति वेश यानि प्रकृति का रूप तो कभी कहते हैं कि पर्वित्य शेत्र में वर्षा रितू का प्रवेश हो गया है जिसकी वज़े से प्रकृति के रूप में बार-बार बदलाव आ रहा है अर्थात कभी बारिश होती है तो कभी धूप निकलाती है तो आईए अब हम पढ़ते हैं अपना दूसरा पध्यांश इस पध्यांश में छे लाइने हैं, छे पंक्तियां हैं तो आईए पढ़ते हैं, मेखलाकार परवत अपार, अपने सहस्र दुख सुमन फार अवलोक रहा है बार-बार, नीचे जल में निच महाकार, जिसके चर्णों में पला ताल, दरपंसा फैला है विशाल तो आईए देख लेते हैं, इसके प्रसंग में हमें क्या लिखना है, सेम चीज़े रिपीट हुए है कि प्रस्तत पध्यांश हमारी हिंदी की पाठिपुस्तक स्पर्श भाग दो से लिया गया है इसके कवी सुमित्रा नंदन बंध जी है, लेकिन ये आपको याद रखना है, हर एक पध्यांश का आपको ये लास्ट लाइन याद रखना है कि इसमें कवी ने क्या बताया है, इसमें कवी ने परवतों का सजीव चित्रन किया है तो अब माउंटेंज का डिस्क्रिप्शन है इसमें तो आईए देखते हैं पहली दो पंक्तियां मेखलाकार परवत अपार मेखलाकार का आड़त है करगनी के आकार की करगनी कमर में बानने वाला अभूशन रहता है तो उसके आकार की, मेखला कार, उसके आकार की, परवत का अर्थ है पहार, और अपार यानि असीम या बाउंडलेस, जिसकी कोई बाउंडरी ना हो, अपने सहस्र, सहस्र का अर्थ है हजार, थाउजन, द्रुग मतलब आखे, सुमन मतलब फूल, तो द्रुग समन का अर्थ है रूपी आखे या फूल रूपी आखे फाड़ तो कवी ने पहारों के आकार की तुलना करगनी अर्थार्थ कमर में बानने वाले आभूशन से की है कवी कहता है कि करगनी के आकार वाले पहार अपने हजार पुश्प रूपी आखे फाड़ कर तो आखे फार कर क्या कर रहे है वो हम अगली लाइन में देखते हैं अवलोक रहा है बार-बार यहाँ अवलोक का अर्थ है देखना बार-बार का अर्थ है लगातार नीचे जल में निज महाकार निज का अर्थ है अपना स्वेम का खुद का महाकार यानि विशालाकार हमारी पिछली दो लाइनों में हमने पढ़ा था कि मेखलाकार परवज्व है वो अपने सुमन रूपी आखों से क्या देख रहे हैं तो यहां इसका जवाब है कि नीचे जल में अपने विशाल आकार को लगातार देख रहे हैं अवलोक रहा है बार-बार देख रहे हैं, बार-बार क्या देख रहे हैं, नीचे जल में अपना खुद का बड़ा आकार देख रहे हैं, तो इन दो लाइनों का आर्थ है नीचे जल में अपने विशाल आकार को लगातार देख रहे हैं, जिसके चर्णों में पला ताल, दरप पंसा पैला है विशाल तो चर्णों का अर्थ है और ताल रिटका आर्थ है तालब डर्पनर है आइसा यॉःद तालाब को अपने चर्णों में पाला है वह तालाब पहाड के लिए विशाल आईने का काम कर रहा है चर्णों में पाला है का अर्थ क्या है कि वह पहाड के नीचे है और उसी तालाब में अपना प्रतिविम्ब दिख रहा है पहाड को इसलिए ऐसा लग रहा है कि वह दर्पन तो ऐसा लग रहा है कि पहाड ने जिस तालाब को अपने चर्णों में पाला है वह तालाब पहाड के लिए एक विशाल आइने का काम कर रहा है तो अब हम एक साथ इन छे लाइनों का अर्थ पढ़ लेते हैं यहाँ पर परवत श्रंखला की तुलना करगनी यानि कमर में पहन जाए तो पानी में पहाड का प्रतिबिम्ब बन रहा है रिफ्लेक्शन हो रहा है ऐसा लग रहा है कि पहाड ने जिस तालाब को अपने चर्णों में पाला है वह तालाब पहाड के लिए विशाल आइने की तरह फैला हुआ है अब आईए पढ़ते हैं अगली चार पंक्ति गिरिका गौरव गाकर जरजर मदमे नसनस उत्तेजित कर मोती की लडियों से सुन्दर जरते हैं जाग भरे निरजर तो आए पढ़ लेते हैं इसका प्रसंद मैंने फिर से वो लाइने रिपीट नहीं किये मैं डारेक्ली बता रहे हूँ कि इसमें कभी ने जर्णों की सुन गिरिका गौरव गाकर जरजर गिरी का अर्थ है पहार गौरव यानिशन नस ऊत्तेजित एक्साइट मोतियों की लड़ियों से सुन्दर जड़ते हैं जाग भरे निर्जर यहां मैंने आपको मोतियों की लड़ियों का एक फोटोग्राफ दे रखा है जिससे कि आप उसको कंपेर कर सके कि कैसे जड़ने मोतियों की लड़ी के जैसे होते हैं तो मोतियों की लड़ियों से सुन्दर जड़ते हैं जाग भरे निर्जर जाग का अर्थ है फेन जो फोम होता है जड़नों के गिरने से और निर्जर का अर्थ है जड़ने यहां मैंने आपको एक पिक्चर और निर्जर का दिखा रखा है ताकि आप निर्जर और मोती की लड है कि वे पहार के प्रताप के गाने गा रहे हैं और पहार के गौरव के नशे में चूर है पहारों का गुनगान कर रहे हैं तो उनकी कर्तल ध्वनी नस नस में उत्साह अत्वा प्रसंता भर देती है तो यही अर्थ है इन चार लाइनों का अब हम आगे पढ़ते हैं गिरिवर के उर से उठ उठ कर उच्छ कांशाओं से तरुवर हैं जाक रहे नीरवनब पर अनिमेश अटल कुछ चिंता पर गिरिवर के उर से उठ उठ कर गिरिवर का अर्थ है परवत और उर का अर्थ है रिदय उच्छ कांशाओ यानि उच्छा उठने की आकांशा या कामना तरुवर पेड़ है जहां करहे नीरवनब पर नीरवनब का अर्थ है शांत आकाश अनिमेश अटल कुछ चिंता पर अनिमेश का अर्थ है एक टक एक जैसे देखना अटल अचल जो की हिलता नहीं है एडमेंट चिंता पर जो चिंतन या चिंता में लगा हुआ हो तो पहाड के उपर और आसपास पेड़ भी होते हैं जो उसकी सुन्दरता को और बढ़ाते हैं तो इसलिए से परवत के रिदय से उठकर बूला गया है तो परवत के रिदय से पेड़ उठकर खड़े हुए हैं और शांत आकाश को अपलक और अचल होकर किसी गहरी चिंता में मगन होकर बड़ी महत्वकांशा से देख रहे हैं यह हमें उचा और उचा उठने की प्रेणा दे रहे हैं उठ गया अचानक लो भूथर फड़का अपार पारत के पर रवशेश रह गये है निर्जर है तूट पड़ा भूप पर अंबर तो आईए पढ़ते हैं अब इसकी हर एक पंक्ती तो आईए अर्थ पढ़ने से पहले प्रसंग समझ लेते हैं तो प्रस्तुत पद्यांश में कवीने बारिश के कारण प्रकृती का बिलकुल बदला हुआ रूप दर्शाया है उड़ गया अचानक लो भूथर अचानक मतलब एका एक भूथर मतलब पहार फड़का अपार पारत के पर फरका कार्थ है फड़फडाकर अपार यानि असीम या बाउंडलिस पारद यानि मर्क्यूरी पर यानि पंक तो अचानक मौसम बदल जाता है और लगता है जैसे परवत अचानक अपने पारे के समान धवल धवल मतलब चमकीले सफेद धवल एवं चमकीले पड फड़ फड़ाकर कही उड़ गया है तो जब सर्दियों में बारिश होने लगती है तो गने कोहरे की वज़े से दूर कुछ भी नज़र नहीं आता इसलिए ऐसा लगता है जैसे पाहाड उड़कर कहीं चला गया है और क्योंके पाहाड सफेद एवं चमकीला होता है इसलिए इसे पारत के पर के साथ कंपेर किया गया है क्योंके ये मर्किरी जैसा शाइनिंग दिखता है रवशेश रह गये है निरजर है टूट पड़ा भू पर अंबर रव का अर्थ होता है नॉइस या शोर और अंबर का अर्थ है आसमान तो अब केवल जड़ने की आवाज निशानी के तौर पर रह गई है क्योंकि धर्ती पर आसमान तूट पड़ा है अर्थात बहुत जोर से बारिश हो रही है और हमने अल्रेडी पहली दो पंतियों में पड़ा की पहाड गायब हो गए है क्योंकि बहुत कोहरा चा रहा है इसलिए अब क्या शेश रह गया है केवल आवाज शेश रह गई है आईए अब अगला पध्यांच पड़ते हैं दस गए धरा में सभय शाल उठ रहा दुआ जल गया ताल यो जलद यान में विचर विचर था इंद्र खेलता इंद्र जाल धस गए धरा में सभय शाल धरा मतलब धरती सभय का अड़्थ है भय के साथ वित फियर शाल एक वरिक्ष का नाम है मैंने देखिए शाल के वरिक्ष का नीचे एक पिक्चर दे रखा है ताकि आपको एकडम क्लियर हो जाए उठ रहा धुआ जल गया ताल यहां ताल का अर्थ है तालाब तो आप देख सकते हैं मैंने एक पिक्चर दे रखा है जहां पर कोहरे की वज़े से एकडम धुआ दिख रहा है तो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे की तालाब जल रहा हो और इसलिए उसमें से धुआ निकल रहा हो तो प्रकृति का ऐसा भयानक रूप देख कर शाल के पेड डर कर धर्टी के अंदर धस गए हैं चारो और धुआ होने के कारण लग रहा है की तालाब में आग लग गई है वो जल रहे हैं यह जलद यान में विचर विचर था इंदर खेलता इंदर जाल जलद यान का अर्थ है बादल रूपी विमान विमान यानि एरोपलेन विचर ना का अर्थ होता है गूमना तो विचर विचर का अर्थ है गूम गूम कर इंद्र यानि इंद्र देवता यानि वर्षा का देवता इंद्र जाल यानि जादू गरी इंद्र देवता बहुत सारे जाल बिचाते रहते थे जादू करते रहते थे तो उसे इंद्र जाल का कहते हैं तो ऐसा लग रहा है कि ऐसे मौसम में इंद्र देवता भी अपना बादल रूपी विमान लेकर इधर उधर जादू का खेल दिखाते हुए घूम रहे हैं तो बच्चों मैं चाहती हूँ कि जब भी आप ये पढ़ रहे हैं ये वीडियो जब भी आप देख रहे हैं तो व्याख्या की जो लाइने मैंने नीचे लिख रखी है वो एक्जेक्ली वैसे ही आप कॉपी कर ले अपने नोटबुक में ताकि एक्जाम के पहले आपको रिवाइस करने में बहुत ही आसानी हो बोलते वक्त मैं आपको ज़ादा एक्स्प्रिनेशन्स दे रही हूँ लेकिन मैंने जो लिखा हुआ है यहाँ पर वो पफेक्टली आपको आंसा में लिखना है तो इसे लिख जरूर लीजिए आप वीडियो को देखते हुए इसे हर बार पॉस कीजिए और हर बार जो व्य वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हमें लिखके जरूर बताइए कि आपको यह वीडियो कैसे लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो all the best and do well in your exam and keep learning on Zenit tutorials आप हमारे चैनल पे CBSC की प् अपलोट किये हैं धन्यवाद